नमस्कार दोस्तों देने राम की अख अभी कि एंगे अगर आप लोगों ये तक हमाइश चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गिरपैकर के चनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आगर आका ब्स कर दें ताकि latest notification आपको मिल जाए तो चलिए शुरू करते हैं इनका question इस प्रकार है वर्तमान समय में ये अपना वैपार कर रहे हैं बहुत अच्छा नहीं चल रहा है आगे को लेके थोड़े confusion में है कि वैपार कैसा चलेगा या इसके अलावा कुछ और देखूं मैं क्या चीज़े हो सकती है क्या चीज़े करना उचित रहेगा इस विशरपण को जानना है तो आप निश्यंतर रहे है आज के वीडियो के बाद आपको doubts नहीं रहेगा एक बहुत ये अच्छे तरीके से आपको guidance मिलेगा और मैं यही करने का प्रियास करूँगा कि आपके लिए जो best रहेगा आपकी यहतरी जो मुझे best बताईगी वही कराने का प्रियास करेंगा नहीं तो आगे तो बहुत options है वो आप भी चुन सकते है तो इस प्रकार की दोविदा में जो भी विक्ती है जो भी विक्ती किसी प्रकार की दोविदा में है कि वो कोई कारी कर रहे है उस कारी में उनको बहुत अच्छी समपन्नता नहीं मिल रही है बहुत अच्छे response नहीं मिल रहे है और उस चीज को लेके वह बड़े असमंजस के स्थिती में है, बड़ी आपती जनक स्थिती में है, कि उनकी जिन्दगी कैसी रहेगी, उनकी जिन्दगी पर क्या क्या चीजे हो सकती है, क्या चीजे होनी चाहिए, तो आज के वीडियो के बाद ना, किसी को कोई डाउट नहीं अपने हिसाब से अगर आप कारी करोगे न, अपने हाथ के हिसाब से, तो फिर आपको दिक्कत नहीं होगा, अगर अपने कॉर्डिंग चलोगे न, तो हो सकता है दिक्कत हो, एक बहुत छोटा समय बात बताता हूं, कोई विक्ति किसी पेपर को बहुत बार दे रहा है, अगर उसका उस पेपर में नहीं क्लियर हो रहा है, तो इसकार्थ ही ये है कि वो विक्ती महनत करने में असमर्थ है, उस प्रकार से वो महनत नहीं कर पा रहा है, जिस प्रकार से पेपर का रिक्वाइर्मेंट है, वो अपने हिसाब से महनत कर रहा है, या फिर वो कार ये उसके लिए जब ही मने इनकी हदली देखी न तो मैंने इनसे एक प्रशन पूछा आपने नौकरी क्यों नहीं किया फिर उन्हेंने मुझे बताया कि गुरुजी मैंने एक दो बाद ट्राइ किया था मुझे नहीं मिला सक्सेस तो मैंने नहीं किया नहीं तो आज मैं जॉब में रहता अब म अगर आपके पास अभी भी एक से दो साल बचा है एक्जाम देने के लिए, नौकरी प्राप्ती के लिए, सरकाई नौकरी में जाने के लिए, तो आप एक वाट ड्राई करो। फैमिली बेक्ग्राउंड वेपार का नहीं है, तो ऐसे लोगों को मैं स्टिक्ली मना करता हूँ कि आप वेपार मत करो 35 वर्ज की आयो तक, पहला जीज़, दूसरा मैंने जब इनके बुद्धर एका पर गौर किया, तो मुझे लगा कि इनकी बुद्धर एका मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा सटिस्फेक्टरी तो है नहीं, बहुत ज़्यादा प्रभावी तो है नहीं, यहां से मुझे टूटी टूटी दिखी, तो यह डेफिनिटली जातक के जिंदगी पर प्राब्लम्स को इंडिकेट करते हैं, जातक के सक्सेस में अवरोध दिखाते हैं, और जहां पर से मैं आपके तली को देख रहा हूँ, और जिस तरीके से मैं आपके तली को देख रहा हूँ, मुझे वेपार के कोई बहुत अच्छे योग नहीं लगे, ऐसे इनसान को बहुत ऐसी ही मजबूरी आ जाए कि आप वेपार के लाबार कोई चारा नहीं है, तब ही व पार कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा सक्सेस तो यह नहीं देख पा रहे हैं देखो ऐसा नहीं है कि आपकी हाथ खराब है हो सकता है कि आपको साल में दो मेना फाइदा भी हो तीन मेना फाइदा भी हो, चार मेना फाइदा भी हो लेकिन most of the time आप tension में रह सकते हैं और आपके लिए जो easy है और आपके लिए जो best है वही हम लोगों को देने का प्रियास करते हैं वही उपाई लोगों से कराने का प्रियास करते हैं इससे होता क्या है ना? इससे होता बस यही है कि आपके जिन्दगी स्मूथ रहती है साइट से बहुत ऐसे नौकरी जॉब होल्डर है जो विक्ति विपार कर रहे हैं या फिर कुछ और अपना इनिसेटिव लेके कारी कर रहे हैं कुछ परहा रहे हैं, कुछ विपार कर रहे हैं कोई सेर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे है मतलब कहीं न कहीं अपने जिन्दगी को उन्होंने इंगेज रखा है पैसे कमाने के संदर में लेकिन एक फिक्स इंकम के भी उन्होंने जिन्दगी पर बनाए हैं सोर्सिस अब मैंने इनको कहा क्यों इसका रीजन आप समझो जब मैंने इनके सूरी रेखा को देखा न तो मेरा दिल बड़ा खुश हुआ एक सीधी असपस्ट दिखने वाले सूरी रेखा इनके हाथ पर अवस्थित थी इसका आर्थ यही होता है कि ऐसे व्यक्ति अगर परियास करें तो इनको सरकाही नौकरी हो जाईगी फिर मैंने इनसे थोड़ा सा और गहनता से कोशन पूछा अपने आपको और असपस्ट करने के लिए या फिर इनको जो मैं प्रेडिक्शन्स दूँगा या फिर इनको जो मैं सजेशन्स दूँगा उसमें और क्लारिटी के लिए मैंने दो-तिन प्रशन इनसे और भी पूछेगा आपके फैमली बैक्ग्राउंड में कैसा है तो इनके बिलीफ करो कि इनके पूरे फैमली बैक्ग्राउंड में सारे नौकरी में है और ये अपने परिवार से हटके कारी करना चाते थे इस ते इनको ने विपाड किया अब ये तो बड़ी विडम्बना हो गई और मैं तो इसको कहूंगा कि आपने गल्ती किया अब गल्ती क्यों किया पहले उसको समझिया और मैंने ये बात कहा क्यूं उसको समझवा चलिए जी ये दो चीज होती है सबसे पहले मैं उसको बताता हूँ देखे आपकी जैसी मुझे सूरी रेखा दिख रही है आपके हाथ पर जैसी सूरी रेखा मुझे दिखाई पर रही है इसका आर्थ होता है कैसे जातक को कम मेहनत में सफलता मिल सकती है कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन कर्ट लेवल या फिरसे थोड़े से उपर जॉब के लिए बाकि उससे ज़्यादा उपर जॉब के लिए नहीं पहला चीज तो यह हो गया अब दूसरे तरह पर हम बात कर ले तो अगर आप लीग से हटके कारी करना चाह रहे हैं तो उसमें उसके लिए आपके हाथ पर योग जोना चाहिए आपको अगर लीग से हटके कारी करना था तो आपको एक बात जो तीसी परनामस लेना चाहिए था कि मैं ये कारी करना चाह रहा हूँ, में लिए कैसा रहेगा, तो हटके कारी करने से नहीं होता है, कारी में सकस्स पाने से जिंदगी का निरधारन होता है, समझो मेरी बात, आप अगर ये सोचोगे, कि मैं कोई कारी हटके कर लूँगा, तो इससे आपकी जिंदगी बदल आपकी success जिस कारी में है चाहे वो मिट्टी वेच के हो या फिर job करके या फिर रिपार करके हो वो कारी करना आपके ज़्यादा उचित रहता है तो यहाँ पर से अगर हमारे youth का ये एक मन में दोविदा चलती है तो इसको मत चलाइए जो easy way में मिल रहा है उसको ले लो मैं किसी को भी अपने desires को खतम करने का suggestion नहीं देता हूँ और कुछ फाल्तू के वीडियो को देखे जो stock को देखे ये सब अपने सिंदगी पर आजमा हो मत यूँकि वो उसी व्यक्तिक लिए होता है जो लाख में एक होते हैं आपने अगर ये बहुत सा channel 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 देखा होगा या फ इसने जो मिल रहा है सामने से उसको ले लीजिए बाकी extra दिमाग बाद में लगाई है मेरा suggestion तो यही रहेगा बाद माकिने को मेरे पास बहुत दुखी दुखी लोग आते हैं उनका तो कहना वो कहके चले जाते हैं लेकिन especially हमें लोगों को समझाना परता है ऐसा नहीं कि मैं लोगों को motivate नहीं करता हूँ बहुत करता हूँ बहुत अच्छे तरीके से करता हूँ लोग बहुत motivated होते हैं हमसे बात करके लेकिन मैं लोगों को misguide नहीं करता तो यहाँ पर से मैं आपको एक suggestion यही दे रहा हूँ कि आपकी जैसे सूरी रेखा है अपने हिसाब से कारी मत क तो आप, हमारे इसाब से एक बार चलो, थोड़ा मेहनत करो, अगर आपके पास आयू बायू बचा हुआ है, तो एक बार ट्राई करो, एक दो बार पॉम बार गिराओ, देखो आपका हो रहा है तो करलो, नहीं हो रहा है तो फिर देखिया, आपका ऐसा भी बहुत लेट हो की है, एक आग साल में आपको देने के लिए कह रहा हूँ, दे पाईएगा तो दीजिये, नहीं दे पाईएगा तो फिर तो कोई आप्शन नहीं है, समरपन के साथ वेपार ही करो आप, लेकिन मैं तो आपका बला ही चाह रहा हूँ, इसलिए मैं इस चीज़ आप से कह रहा ह आपकी एक चाह है, आपको जैसा उचित लगे आप वैसा कारे करो, अगर आप हमारे बात से, हमारे पक्षे से सहमत है, तो आप हमारे इसाब से करो, अगर आप सहमत नहीं है, आप फिर अपने इसाब से करो, अभी तक अपने इसाब से करो, कोई दिक्कत नहीं है, अगर उम बड़ बचा है तो करो नहीं बचा है तो मत करो ठीक है चलिए जी तो ये इनके कोश्चन तो बड़ा ही important कोश्चन था इसको तो बताना बहुत जरूरी था अगर नहीं बताऊंगा तो लोग काफी भ्रहमित होंगा और ये वीडियो इनके लिए जो महतपून है वो है ही ये व आपके जिन्दगी का ये बहुत बड़ा एक पढ़ाव होता है जिस समय आपको सही निरने लेना होता है अगर आपसे निरने लेने में दिक्कत हो रहा है तो अच्छे कंसल्टेंसी अच्छे लोगों से आप कंसल्टेंसी लो अपने केरियर कंसल्टेंसी वालों से लीजिए जिससे आपका मतलब दिमाग ठीक रहे ऐसा नहीं कि कुछ भी करने लगा चलिए जी ये चीज़ आपने देख लिया फिर आगे हम विचार करते हैं ये तो इनके परशन थे जिसको मुझे उत्तर करना बहुत जरूरी था बहुत जरूरी था अब सारे प्रैंस लगबग लगबग अच्छे कंडिशन में वेपार भी करोगे तो दिक्कत नहीं होगा लेकिन हम चाहते हैं आपकी जिंदगी अगर ठहराव के साथ अगर आपकी जिंदगी चलने लगे बहुत ही है सपस्टता और अच्छे तरीके साब के जिंदगी चलने लगे तो क्या बुड़ाई है फुर आपकी बागी रेका मुझे दिक्री बहुत परभावी नहीं है लेकिन है तो जरूर हाथ पर है तो जरूर दिग गई ना बहुत जबर्दस दिग बरश्पते एक तो आपका गरबर था दूसरी माइंड रेका और जीबन रेका काफी अलग धलग ती इसका अउर्थ होता है भी अपने हिसाब से ही कारिके तो इनको भी है ऐसा नहीं कि इनको रेकर नहीं है इनको अपने अपने डिसिजन्स पर बहुत प्राउड है इन्होंने मुझे खुल के बताया कि गुरू जी मुझे काफ़ी रिगरेट है कि अगर मैं तयारी करता सरकाई नौकरी की तो शायद आज मैं नौकरी में रहता इसमें कहीं कोई संदेह वाली बाद भी नहीं आप सही ही कह रहे हैं तो इनको इस चीज को लेकर काफ़ी रिगरेट है और मुझे ये दिखतो रहा ही है आपके अधली पर और रिगरेट होने से सिर्फ नहीं होता है चलो ठीक है जो हो गया सो हो गया हमें पास्ट को लेकर ज़दा नहीं चलना चाहिए कोई फाइदा है नहीं पास्ट को लेकर चलने से हमें फ्यूचर पर ज़दा ध्यान देना चाहिए और कोशिस यही करना चाहिए कि जो बीत गया सो बात गया अब आगे के लिए प्रियास करना है और आगे के लिए प्रियास करते रहना है तो ये तो एक बड़ी प्राब्लम थी माहिंड रे का हर्ट लाइन अगर दूर हो तो येसे जातक बहुत ही इंडिपेंडनेट रूप से कारी करना चाहते हैं और बहुत ही इंडिपेंडनेटली अपने कारी को करते हैं जो कि कभी कभार गलत भी होता है दूसरी नेगेटिविटे अगर मैं देखो तो बरश्पती ही गरबर थी इस केस में तो आपको खुद का इन्वेस्ट करना ही ने चाहिए एकदम सजेशन लेने के आवशकता थी तीसरी नेगेटिविटे में वही बुद्ध फिंगर छोटी है जहाँ पर से डिसिजन मेकिंग बहुत अच्छा नहीं होता है तो ऐसे लोग को एक बार सजेशन लेने में कोई आपती नहीं कोई बुराई नहीं है सजेशन लेने से आपका ही भला होता है आपकी ही चीज़े बड़ी असपस्ट होती है तो निरने लेने से पहले एक बार परामर्स लेना ही पड़ता है और बड़े अराम सा समझा देता हूँ, समझना ना समझना आपके उपर डिपन करेगा, टोटली, तो अब बगर मैं इनके हाथ को देख रहा हूँ ना, तो मुझे दिखतो रही है कोई चीज, यहाँ पर से कुछ-कुछ प्रगति के योग, तो बचपन ठीके भी इता है, लेकिन थोड़े से विपरीट पस्तिती के भी योग थे, मतलब माइंड काफी फ्लक्च्वेट करता है, 22-23 वरस तक तो भच जा था, और फिर ये भी एक दिक्कत वाली योग थे, ये विपरीट पस्तिती ही थे, 24 वरस तक तो ऐसे भी आपकी नौकरी नहीं होती, हाला कि 23 में एक थे, 23-24 में भी योग थे, फिर 25 में एक विपरीट पस्तिती बन गई, 26 में एक योग थे, एक तरक्की 28 में थी, फिर एक विपरीट पस्तिती आपकी 29 में बन गई, 30 में में तरक्की थी, 32 में में अलकी थी, पर तकरीबन 34 में थी, देखो ये सब तरक्की को लेके ये मस कहां इस कार्थ ये भी होता है कि आपके जिंदगी चल तो रही है ना आपने पैसे का डिमांड किया कि मुझे वेपार करना आपके पास जुगार हो गया ना तो इसको भी हम तरक्की ही कहते हैं तरक्की कार्थ है सिर्फ यही नहीं होता कि आई-एस आई-पेस निकालोगे आई-एस आई-पेस निकालोगे तभी तरक्की होती है नहीं जी आपके एक्छा भी पूरी होड़ी है ना चाहे वो कहीं इन्वेस्ट करने के लिए ही क्यू ना हो उसको भी हम तरक्की ही कहते हैं चौतिस के बाद देखिए एक तक्रीबन सत्तर में सत्तर के बाद भी लाइफ जाए नची है मतलब कोई राहू रेखा तो है नहीं मैं बोल रहा हो ना जैसे आपका शुक्र है और जैसे आपके हाथ पर राइफ लाइन और भी चीजों की कंडीशन्स विगरा है तो जिन्दगी निकल जाएगी ठीक ही निकल जाएग मेरा तो यही कहता है कंसेप्ट कि वो सभी को करना चाहिए तो यह चीज़ आपने देख लिया अभी आपके अतली काम पूर्णता अनसेस करेंगे चीजों का सपस डूप से क्लियर करेंगे तो वीडियो काफी जादा महत पूर्ण है देखे सीखे समझे स्क्वारे स्पाम मे दन को एट्रैक करती है मूल डूप से जब यह पैसे क्या आवशकता होती कहीं न कहीं से आ जाता है तो दन को लेके विसे चेंशन वाली आवशकता है इसलिए मैं थोड़ा खोश भी हूँ इसलिए मैं थोड़ा आपको आपको आस्वस्त भी कर रहा हूँ इसलिए मैंने कह भी दिया आपको, कि आपके पास करो या मरो वाली situations तो है नहीं, आपके पास situations है कि आप कर सकते हो, एक बार और ट्राइ कर सकते हो, इसलिए मैंने कहा, आपकी गुलाबी है ते लिए धन को अट्राइक करती है, बिजनस करते हैं तो यहाँ पर से पैसे के आगमन जिंदगी पर अची रहती है, जबरदस थम्ब है, जबरदस वेक्सित का प्रचा करता है इक्षा सकती बड़ी अच्छी है, एक लाइन है जातक अपने जण्दगी पर जो भी लेते हैं अपने दंपर है, चाया आप successful है या फिर अंसक्सफूल है, अपने ही दंपर हैं, और आपकी देखो desires तो बढ़े अच्छ हैं लेकिन बहुत जादा भी प्रभाबे desires नहीं है हाँ desires हैं लोग seriously लेते भी हैं कोई-कोई बात को लेकिन बहुत समय lightly भी लेते हैं चीज़ों को second french बहुत बढ़िया है जापर से जातक अपनी सम्माल के रक्षा कर ही पाएंगे और एक जबर्दस थम्ब है एक जबर्दस वेक्तितों का पर्चे कराता है जातक का शांदार जांदार वेक्तितों होता है जुकने वाली personality बलकुल भी नहीं होता है जबर्दस थम्ब है फिर समझदारी को लूप काफी अच्छी वेक्ती बहुत समझदार strong lines है ये दरशाते के इसन इसन बहुत तेज है तेज है दिल के अच्छे है एसे लोग अच्छे ही होते है बागी समझदारी को लूप ये फिंगर काफी लंबी करी स्ट्रेंथ में है तो ऐसे वेक्ती काफी स्ट्रेंथ के मालिक होते बहुत टाकतबर personality होती है finger छोटा है पाम का सेब बरा है जिसका अर्थ होता है कि जल्दी बाजी में दिरने लेते हैं तो वो थोड़ा कंट्रोल करवा फर्दे के ब्रश्पती यहां से दबाब है तो ये struggle सो दरशाही रही है अपने हिसाब से कारी करते हो और ये कुछ परोपकाई lines तो है बागी 32-33 वर्ष के बाद के ब्रश्पती ठीक है बहुत अच्छी भी नहीं इसका मैं उपाए दूँगा आपको बागी एक जवरदस्त आपकी mind रहा दिमाग के तेज है जल्दी panic नहीं होते हैं बहुत अच्छी बात है ट्राइंगल से negativity को दूर कर रही है जबरदस हिदे रहा है ना तो बहुत emotional ना तो बहुत रूर्ण है तो ये तो ठीक है ये भी बढ़ियां वस्ता है बागी रेका भी ठीक चल रही है property के योग बढ़ियां develop कर रहे हैं आपके ये आपके 38 वर्स के बाद है तो पैसा तो आएगा 38 वर्स के बाद ऐसे ही परियास करते रही है धन तो 38 वर्स के बाद जातकों को आता है दिल दिमाग के तंदुस्त है तो उसी तंदुस्ती के हिसाब से हमारी बातों को समझने का परियास करिए हो सकता है कि हमारे इस बात के बाद ही आपके जिंदगी बदल जाए कभी कभी लोगों को पता सब कुछ होता है लेकिन सिर्फ ना करने के आलश्य से या फिर अपने आपको सही ना साबित कर पाने के आलश्य से वो जिंदगी पर कुछ कर नहीं पाते हो सकता ह दो तीन बार वीडियो को देख लीजेगा जिससे आपको समझने में बड़ी आशानी होगी और आप जिंदगी पर अच्छे तरीके से कारे को बहुत अच्छे तरीके से कर पाऊंगे तो यह तो मैं आप से जरूर गुजारिस करूंगा आगरा करूंगा इस हिसाब से आपको चलना है और इस आप से चलने का प्रियास करना है पर देखें यहां से दबाब वे तो विक्ति महनती तो होते हैं पर देखें स्ट्रॉंग बागगे रेका आगे भी चल रही है घर से दूर का भी उननती का है लाइन ओफ इजोकेशन अच्छी है बेसिक नॉलेज बड़ा अ तेज तो होते हैं दिवा के बड़े तेज विक्ति हैं और तेजी से अपने जिंदगी को लेके चलते हैं और आगे बढ़ने का प्रियास करते हैं तो दिमाग काफी तेज है सूरी मरकरी अच्छा बुद्धिवेक से कार करते हैं तेज तराग विक्ति है पैसे तो कमाल होग स्वास्त को लेके तो मैं कोई इसे टेंशन नहीं देख रहा हूं लेकिन फिर भी थोड़ी लापरवाही अगर होगी तो एक स्वस्त व्यक्ति भी विमार पर जाएगा तो लापरवाही ना करे बादमा कि मुझे तो वैसे कोई मेजर दिक्कत नहीं है मेजर इशूज नहीं है स्वास्त को लेके तो दोनों मंगल जो ना यह आपका बहुत ज़्यादा प्रभावी है बहुत खतरनाक है देख एकदम मजा सा आगया एकदम मजा सा आगया जबरदस आपका चंदरमा है और यात्रा के कुछ लाइन जिंदगी पर है चंदरमा से जुरावा कारे करोगे खाने पीने से जुरावा पॉलिटिक्स विगरा इन सब के कारे में सफलता मिलने का असार है और पानी दूद दही से इस कारे में सफलता मिलने का असार है चंदरमा और से बहुत अच्छी बागे रेखा रही थी। 18 वर्षे सक्रिये हैं, थोड़ी मोटी हो गई आपकी तकरीबन 30 वर्षों तक 30 वर्ष के बाद फिर भागे र향का ठीक है आगे ही ठीक है। 36 के बाद बढ़िया है और आगे भी बागे रेका बढ़िया है और आपके multiple property का सुख तो है बुद्धर रेका टूटी हुए थोड़ी स्वास्त के problem को indicate करती है और पैसे जमा करने में भी problems होती है थोड़ी बाद बाद के शुक्र इतना बढ़िया है ना शादे के बाद बाद जाते है नो डाउट एक जवर्दस आपका मंगल है और स्ट्रॉंग यहाँ पर से लाइन से दो मंगल रेखा एक जीवन रेखा आयो बेदर कायो है विना किसी दिक्कत के नॉर्मल टेंसर की होगे फालतों का सोचते वे नहीं एकदम मस्त रहते है जवर्दस प्राक्रमी यह प्राक्रम के अधार प्रकार करते हैं लेकिन थोड़ा बातों को समझेना है और जिन्दगी को सीस्टी लेना है यह दा इनकतरी का पूर्णता विश्ट्रेशन अगर आपको मारे यह बिड़ो पसंद है लाइक करते कमेंट करते हैं अगर आप प्रस्तरी में सब्सक्राइब पाना चाहते हैं हमारा वर्टसप में में डिस्कॉशन मिल जाएगा लेकि आप समपर कर सकते हैं धन्यवाद